सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है और हम कर रहे हैं जो हमारा स्टैटिक्स का मैथ है for BA and BSc third semester के लिए, उसका chapter first force acting at a point. और आज हम करेंगे इसकी Exercise 1.1, बहुत ही इजी एक्सरसाइज है और साथ साथ मैं आपको इसको नोट्स में से करवाने वाला हूँ इसके क्वेश्चंस, ताकि आपको ये पता लग सके कि इसके सॉल्यूशन हमें किस प्रकार से करने हैं। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया है two forces of magnitude 8 newton and 6 newton. ये आपको मैं डायग्राम के माध्यम से समझाता हूँ ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए। तो देखिए यहाँ पर हम एक डायग्राम लेते हैं जिसका पॉइंट हम ओ ले रहे हैं और इस डायरेक्शन में हमारा फोर्स है क्यू और इस डायरेक्शन में हमारा फोर्स है पी। तो क्यू फोर्स हम लेट करते हैं 6 न्यूटन जो हमें क्वेश्चन में गिवन दिया गया है, और पी की डायरेक्शन में हम लेट करते हैं 8 न्यूटन। और देखिए जो बीच में से हमारा ये फोर्स है सिंगल फोर्स, ये हमारा होता है रिजल्टेंट are, और कंप्लीट का जो इसका एंगल है वो हमारा अल्फा है जिसकी वैल्यू हमें 60 डिग्री दी गई है क्वेश्चन में। तो हमें फाइंड आउट क्या करना है, हमें फाइंड आउट करना है जो हमारा थीटा एंगल है यहाँ पर पी ओ पी के रिस्पेक्ट में इसकी वैल्यू। और सबसे पहले हम फाइंड आउट करेंगे मैग्नीट्यूड दोनों साइड का, मतलब कि दोनों डायरेक्शंस का। तो देखिए इस प्रकार से हमें गिवन में लिखना है। तो यहाँ से मैं स्टार्ट करता हूँ, let theta be the angle which it makes with the direction of force 8 newton. ये हमारा फॉर्मूला आता है मैग्नीट्यूड निकालने का। यहाँ से आपको पता चल गया गिवन में हमें वैल्यू भी दी गई है पी की और क्यू की। तो पी हमें दिया गया है 8 न्यूटन, क्यू की वैल्यू हमें दी गई है 6 न्यूटन, और जो अल्फा आप देख रहे हैं फॉर्मूले में उसकी वैल्यू हमें दी गई है 60 डिग्री। तो यहाँ से हम 8 पुट कर देंगे, यहाँ पर 6, और यहाँ पर भी सिंपली पुट कर देंगे यहाँ पर 60 डिग्री। तो देखिए इसका स्क्वायर करेंगे तो 64, इसका 36, और यहाँ पर कोस 60 डिग्री पर होता है 1/2, तो 2 से ये 6 कैंसिल होकर 3 आ जाएगा यहाँ पर। तो इस प्रकार से हो जाएगा 64 प्लस 36 प्लस 48। तो आर स्क्वायर की जो वैल्यू आएगी ना वो हमारी आ जाएगी 148, 148। अब देखिए हमें तो निकालनी है आर की वैल्यू मैग्नीट्यूड की, तो आर को करने के लिए यहाँ पर हम अंडर रूट ले लेंगे बहुत सारे स्क्वायर करके। तो देखिए यहाँ से क्या होता है कि 4 इंटू थर्टी सेवन होता है 148, तो दो का मतलब कि स्क्वायर बन रहा है तो दो को हम बाहर ले लेंगे, तो आर की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी 2 into under root thirty seven newton. तो अब निकालेंगे हम डायरेक्शन थीटा की वैल्यू। तो ये हमारा डायरेक्शन का फॉर्मूला आता है tan theta equal to Q sine alpha in upon में P plus Q cos alpha. तो क्यू और पी की वैल्यू हमें गिवन दी गई है, थीटा की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। तो देखिए क्यू की वैल्यू हमें 6 दी गई थी, तो 6 साइन 60 डिग्री, अल्फा की वैल्यू भी हमें दी गई थी गिवन में ही। तो देखिए 8 plus 6 cos 60 degree, sine 60 degree पर होता है अंडर रूट थ्री अपॉन टू, तो 2 से 6 को कैंसिल करके यहाँ पर हो जाएगा 3, तो ये हो जाएगा 3 इंटू अंडर रूट थ्री। यहाँ से क्या होगा कि कोस 60 डिग्री पर होता है वन बाई टू, तो ये देखिए 6 इंटू वन बाई टू है, तो 2 से 6 कैंसिल होकर 3 हो जाएगा, तो 8 प्लस थ्री इक्वल टू हमारा आ जाएगा अपॉन में 11। तो ये अगर हम यहाँ से थीटा की वैल्यू निकालते हैं तो टेन को इस तरफ ले जाएंगे तो टेन इनवर्स हो जाएगा और थीटा की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी theta equal to tan inverse three under root three upon में इलेवन। तो यहाँ से हमारे क्वेश्चन कंप्लीट होता है। सेकंड क्वेश्चन में क्या दिया गया है, When two equal forces, जब दो equal forces included at the angle two alpha, एक एंगल हमें दिया है two alpha, their resultant is twice, और इसका रिजल्टेंट हम ट्वाइस कर देंगे, मतलब आर स्क्वायर कर देंगे, as great when they include at the angle two beta. तो एक बार हम रिजल्टेंट निकालेंगे टू अल्फा एंगल पर, एक बार हम निकालेंगे टू बीटा एंगल पर, और हमें प्रूव प्रूव डेट करना है, ये हमें लास्ट में सॉल्यूशन का आंसर आना चाहिए। तो देखिए इसको किस प्रकार से हम करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम टू इक्वल फोर्स लेंगे पी और P. Let P P the two equal forces and let R be the resultant when the force are included at the angle two alpha. तो टू अल्फा के लिए जब हम रिजल्ट निकालेंगे तो देखिए ये हमारे आएगा इस प्रकार से। तो आर की वैल्यू हमारे पास इस प्रकार से हो जाएगी two P cos two alpha, इसको डिवाइड कर देंगे हम दो से, तो दो से ये दो कैंसिल हो रहा है, तो ये हमारा आ जाएगा टू पी कोस अल्फा। ये आपको समझ में आ जाएगा अगर आप इसको लिखेंगे और एक से दो बार आप एग्जाम्पल देखेंगे। अगर आपने मेरी बेसिक की वीडियो नहीं देखी है तो आप उसको ज़रूर देखें ना, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसमें मैंने आपको फॉर्मूले बताए थे ताकि आपको ये समझ में आ जाए। तो देखिए इसको हम लेट कर लेंगे इक्वेशन फर्स्ट। अब देखिए let R be the resultant when they act as angle. अब हम टू अल्फा, मान लो कि टू अल्फा पे तो हमने निकाल लिया, अब टू बीटा पे हम निकालेंगे तो रिजल्टेंट are को हम डैश से डिनोट कर देंगे, सेकंड रिजल्टेंट होगा ये हमारा। तो two P cos two beta upon में टू, तो टू से टू कैंसिल, तो आर डैश की वैल्यू आ जाएगी टू पी कोस बीटा। अब देखिए क्वेश्चन में हमें कहा था कि their resultant is twice as greater, हम रिजल्टेंट को ट्वाइस करना है are to are dash वाले को। तो देखिए हम किस प्रकार से लिख देंगे, given R equal to two R dash, हमें इसका ट्वाइस कर दिया, दो से मल्टीप्लाई कर दी। तो अब देखिए from equation first and second, first equation में हमें फाइंड आउट किया था आर की value two P cos alpha, और सेकंड में हमारी आर डैश की वैल्यू आई थी टू पी कोस बीटा, और इसको टू से मल्टीप्लाई कर दिया। अब देखिए टू पी यहाँ पर भी है और टू पी यहाँ पर भी है, तो ये हो जाएंगे कैंसिल, तो यहाँ से आ जाएगा cos alpha equal to two cos beta. यही हमें क्वेश्चन में फाइंड आउट करना था, आप देख सकते हैं। अब थर्ड क्वेश्चन हमें दिया गया है the resultant of the two forces P and Q is R if one force is be reversed in direction. देखिए दो फोर्स हैं हमारे पी और क्यू, और हमें क्या करना है कि वन फोर्स is reversed, हमें एक फोर्स रिवर्स्ड करना है, उसमें जैसे कि क्यू है तो उसको हम चेंज कर देंगे माइनस क्यू में। द रिजल्टेंट इज एस, और जब हम चेंज करेंगे ना तो उसका रिजल्टेंट हमें डिनोट करना है एस से, so that R square plus S square, हमें ये सो डेट मतलब कि ये हमें फाइंड आउट करना है ये वैल्यू हमारी आती है या नहीं आती है। तो देखिए किस प्रकार से हम लिखेंगे, let alpha be the angle between the direction of the force P and Q. हम एक अल्फा एंगल ले रहे हैं किसकी डायरेक्शन में, जो हमारी फोर्स की डायरेक्शन है पी और क्यू की। Since R be the resultant of P and Q, तो देखिए अगर हम आर को रिजल्टेंट ले रहे हैं ना तो हमारा इस प्रकार से होगा R square equal to P square plus Q square plus two P Q cos alpha, ये हमारे हो जाएगी इक्वेशन फर्स्ट। सिंपली हम इसको कर सकते हैं, हमें फॉर्मूला पता है। तो देखिए इसमें जो सेकंड कंडीशन थी उसमें क्या था कि let the force Q be the reverse, हम एक फोर्स को रिवर्स ले रहे हैं, वो फोर्स हमारे क्या है Q force.
in direction, तो हमारे उसको क्या हो जाएगा, Q is change to minus Q and new resultant is denoted by S. ये हमें सब कुछ गिवन में दिया गया था, ये आप देख रहे हैं, मैंने आपको बताया भी था। तो देखिए अस से हम इसका रिजल्टेंट डिनोट कर रहे हैं। तो देखिए सिंपली आर स्क्वायर की जगह हम एस स्क्वायर ले लेंगे रिजल्टेंट में, और जहाँ पर क्यू था ना, हमने क्यू क्या कर दिया, एक फोर्स रिवर्स कर दिया, तो माइनस क्यू हम पुट कर देंगे यहाँ पर। तो P square plus minus Q square plus two P minus Q cos alpha. तो यहाँ से हमारे आ जाएगी एस स्क्वायर की value P square plus Q square minus two P Q, क्योंकि यहाँ पर माइनस का क्या था ना, इसलिए आ गई कोस अल्फा। इसको हम ले लेंगे लेट इक्वेशन सेकंड। अब क्या करेंगे, adding equation first and second we get. तो इन दोनों को हम ऐड करेंगे तो यहाँ से क्या होगा, R square plus S square, और देखिए यहाँ पर क्या होगा कि P square plus Q square तो हमारा क्या है, कॉमन है दोनों में, तो ये हमारा हो जाएगा two P square plus two P मतलब कि टू क्यू स्क्वायर। यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर प्लस है, तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे अपने आप। यहाँ पर देखिए लिख लीजिए आप, और इसको साथ साथ आप अगर आप लिखना चाहते हैं तो लिख भी सकते हैं। तो यहाँ से टू हम कॉमन ले लेंगे तो हमारी वैल्यू आ जाएगी R square plus S square की equal to two into P square plus Q square. Hence the resultant, यही हमें रिजल्टेंट निकालना था जो कि क्वेश्चन में कहा गया था। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं फोर का। Two force act at a angle, दो फोर्स हैं जो कि एक्ट कर रहे हैं, एक एंगल हमें दिया गया है वन ट्वेंटी डिग्री। तो दो फोर्स हम लेट करते हैं पी और Q. The greater is represented by, जो ग्रेटर फोर्स है ना वो रिप्रेजेंट किया गया है एट्टी किलो वाट से, and the resultant is at right angle to lesser, और जो कम है मतलब कि लेस है वो हमें नाइन्टी डिग्री पर दिया गया है। हमें क्या करना है कि जो हमारे ग्रेटर है उसकी वैल्यू तो हमें एट्टी किलोग्राम दे दी गई है, और जो हमें लेस है, लेस है ना उसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। तो देखिए क्या हम मानते हैं, क्यू की वैल्यू हमें दी गई है एट्टी डी एट्टी। देखिए ये मैंने एक डायग्राम बनाया है, आपको समझाता हूँ किस प्रकार से है। तो देखिए ये हमारा क्या है, ओ पॉइंट है, और ये हमारा इस तरफ रिजल्टेंट है नाइन्टी डिग्री पर, और ये कंप्लीट का एंगल वन ट्वेंटी डिग्री है, और इस तरफ हमारा क्या है, पी, पी फोर्स है, और इस तरफ हमारा क्या फोर्स है। क्या फोर्स की जगह हमने एट्टी लिया है, इसकी वैल्यू जो कि हम ग्रेटर मान रहे हैं इसको, तो हम इस प्रकार से हम लिख देंगे let P kilo P K G watt be the lesser force, ये हमारा लेसर फोर्स है, इसकी जो हम वैल्यू निकालेंगे वो आपको साथ साथ बताई जाएगी। तो देखिए the greater force represented by eighty kilo watt makes an angle one twenty degree with direction P. तो पी डायरेक्शन में ये एंगल बना रहा है वन ट्वेंटी डिग्री का, the resultant makes an angle of ninety degree with P. तो देखिए ये हमारा फॉर्मूला आता है जब हम निकालते हैं डायरेक्शन। तो देखिए tan theta equal to Q sine alpha upon में P plus Q cos alpha. तो देखिए क्यू की वैल्यू हम ले रहे हैं एट्टी, और जो थीटा हमारा वो हम नाइन्टी डिग्री पर ले रहे हैं इस तरफ, और जो अल्फा है ना वो हमारा वन ट्वेंटी डिग्री है। तो ये वैल्यू हम यहाँ पर सिंपली पुट कर देते हैं तो हमारे इस प्रकार से हो जाता है eighty sine one twenty degree upon में P plus eighty into cos one twenty degree. अब आपको समझाता हूँ कि ये हमारे किस प्रकार से आया। तो देखिए जो हमें ये था tan ninety degree, tan ninety degree पर होता हमारा ठीक, मान लो कि टेन नाइन्टी डिग्री की वैल्यू हमारे पास होती है इनफाइनाइट, और जो इस प्रकार से दिया गया ये मैं लिख देता हूँ आपको समझाने के लिए। हमें फाइंड आउट करनी है पी की वैल्यू जो कि हमारा लेसर फोर्स है। तो देखिए हम इन्फिनिटी को लेकर तो इसकी फाइंड आउट नहीं कर सकते वैल्यू, तो देखिए इसको क्या कर देंगे हम रेसिप्रोकल कर देंगे वन अपॉन, और इसको हम ऊपर ले जाएंगे, रेसिप्रोकल करेंगे ना तो ये ऊपर वाला नीचे हो जाएगा और नीचे वाला ऊपर हो जाएगा, तो इस प्रकार से हो जाएगा। तो देखिए वन अपॉन इनफाइनाइट हमारा होता है जीरो, तो ये हमारा जीरो होगा ना, तो ये इस तरफ आके ये भी जीरो हो जाएगा, तो ये हमारा क्या हो जाएगा P plus eighty cos one twenty degree equal to zero. तो वही मैंने यहाँ पर लिखा है, आप लिख सकते हैं इसको जो मैंने यहाँ पर आपको लिख के बताया इसको भी। तो देखिए वन ट्वेंटी डिग्री पर कोस की वैल्यू होती है माइनस वन अपॉन टू, तो टू से ये एट्टी कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा minus forty, P plus minus forty equal to P minus forty equal to zero. तो माइनस फोर्टी को उस तरफ ले जाएंगे तो पी की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी फोर्टी किलो वाट। तो यही हमें फाइंड आउट करना था, ये हमारा लेसर फोर्स की वैल्यू आ गई है, ग्रेटर की हमें पहले ही दे दी गई थी एट्टी डिग्री। तो देखिए नेक्स्ट करते हैं हम क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है कि find the angle between two equal force P P. तो देखिए दो इक्वल फोर्स दिए गए हैं पी और पी। देखिए हम मेनली क्या लेते हैं, पी और क्या लेते हैं ना, तो हमें क्या करना है सिंपली क्या की जगह हमें पी पुट करना है ताकि ये इक्वल हो जाएं दोनों, और हमें एंगल फाइंड आउट करना है इनके बीच का। तो देखिए when the square of resultant, जब हम स्क्वायर करते हैं रिजल्टेंट का तो हमारे किसके इक्वल टू आता है, इसके इक्वल टू आता है, ये हमें वैल्यू दी गई है देयर प्रोडक्ट, मान लो कि ये हमारी वैल्यू आएगी इस प्रकार से two minus under root three और पी स्क्वायर के। तो देखिए ये हमें फाइंड आउट करना है, आपको बताता हूँ किस प्रकार से हम करेंगे इसको। तो ये हमें स्टेटमेंट दी गई थी, तो हम सबसे पहले क्या लिखेंगे, let R be the resultant of two equal forces P P then by the given condition. तो देखिए जो हमें कंडीशन दी गई ना उसके अकॉर्डिंग हमें ये फाइंड आउट करना है कि अगर हम इसका स्क्वायर करते हैं रिजल्टेंट का और इसका प्रोडक्ट कर दें तो हमारे पास ये वैल्यू आएगी R square equal to two minus under root three into P square. इसको हम लेट करेंगे इक्वेशन फर्स्ट। अब देखिए नाउ अब हमें क्या करना है, ये हमारे रिजल्टेंट निकालने का फॉर्मूला आता है, मीन्स मैग्नीट्यूड निकालने का फॉर्मूला आता है। सिंपली है यहाँ पर हम क्या कर देंगे, जहाँ पर हमारे क्या है क्या हुआ है ना वहाँ पर तो हम पी पुट कर देंगे ताकि एंगल सेम हो जाए, और जो आर स्क्वायर की वैल्यू मैंने इक्वेशन फर्स्ट माननी है ना ये वैल्यू वो हम पुट कर देंगे यहाँ पर। तो देखिए R square equal to P square plus Q square plus two P Q cos alpha, और यहाँ पर हमने पुट कर दिया आर स्क्वायर की वैल्यू ये और equal to P square plus क्या की जगह हमने पी ले लिया तो P square plus two P square cos alpha. अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है कि ये पी स्क्वायर है और यहाँ पर ये क्या हो जाएगा टू पी स्क्वायर, तो पी स्क्वायर से पी के स्क्वायर कैंसिल, तो इस तरफ हो जाएगा हमारा two minus under root three equal to one plus cos alpha. अब देखिए इस टू को है ना, ये टू जो हमारा ये बच गया इसको हम इसके अंडर में लेके आते हैं इस, इस तरफ। तो देखिए इसको हम सेपरेट करें two upon two minus under root three upon two, तो ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर हमारी वैल्यू होगी one minus under root three upon two. और देखिए ये माइनस वन है ना, तो इसको इस तरफ लेके आएंगे तो ये एक तो ये प्लस हो जाएगा इस तरफ और ये माइनस का कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी ना वो इस प्रकार से आ जाएगी cos alpha equal to minus under root three upon two. अब हमें क्या करना है, now cos alpha equal to हमारे पास ये वैल्यू आ गई, तो आपको बताया कि कोस थर्टी डिग्री पर हमारी वैल्यू आती है ये, तो हम लिख देंगे simply cos alpha equal to minus cos thirty degree. अब हम क्या कर देंगे, कोस को देखिए हम ऐसे माइनस में तो लिख नहीं सकते, हम क्या लिखेंगे इसको cos into one eighty degree minus thirty degree. तो यहाँ से इसको माइनस करेंगे तो कोस वन फिफ्टी डिग्री आ जाएगा। तो कोस अल्फा और कोस वन फिफ्टी डिग्री को कोस से कोस कैंसिल, हेंस अल्फा की जो वैल्यू आएगी ना वो हमारे पास आ जाएगी वन फिफ्टी डिग्री। तो हमें क्या फाइंड आउट, हमने क्या फाइंड आउट कर लिया, एंगल बिटवीन इन दोनों फोर्सेस का एंगल हमने फाइंड आउट करना, जो कि हमें फाइंड आउट कर दिया। तो क्वेश्चन सिक्स हमें दिया गया है, find the resultant of the two force P and Q. हमें the resultant of two forces P and Q act at right angle P, जो इनका रिजल्टेंट है वो कहाँ पर है, राइट एंगल पी पर। So that the angle between the force, हमें क्या करना है, एंगल फाइंड आउट करना है, मतलब कि इस प्रकार से सबसे पहले तो हमें ये वैल्यू फाइंड आउट करनी है और फिर हमें ये करना है। तो आपको बताता हूँ किस प्रकार से हमें लिखना है और किस प्रकार से इसको फाइंड आउट करना है। तो साथ साथ आप लिख रहे हैं ना, ठीक है। फिर तो let alpha be the angle between the force P and Q. हम एक एंगल ले रहे हैं अल्फा, किसके बीच में, फोर्स पी और क्यू के बीच में। तो देखिए ये हमारा होता है मैग्नीट्यूड का फॉर्मूला, तो R square equal to P square plus Q square plus two P Q cos alpha, इसको हम ऐड कर देंगे इक्वेशन फर्स्ट। अब देखिए since the resultant is at right angle at P, therefore जो रिजल्टेंट है हमारा वो कहाँ पर है, राइट एंगल पर है, तो हमें क्या करना होगा, ठीक मतलब कि हमें डायरेक्शन निकालनी होगी उसकी कि किस डायरेक्शन में हमारा वो है। तो देखिए सिंपली हमारा ये फॉर्मूला आता है टेन थीटा का, तो थीटा की वैल्यू हम पुट कर देंगे नाइन्टी डिग्री, तो tan ninety degree equal to Q sine alpha upon में P plus Q cos alpha. तो इस प्रकार से हमारा ये हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि टेन नाइन्टी डिग्री पर हमारा आता है वन बाई इनफाइनाइट और वन बाई इनफाइनाइट हमारा क्या होता है जीरो। तो वही उसी प्रकार से आपको समझा दूँगा मैं किस प्रकार से होता है ये। तो देखिए आपको समझाने के लिए आपको बताता हूँ मैं। तो देखिए टेन नाइन्टी डिग्री है ना ये, और यहाँ पर दिया है Q sine alpha P plus Q cos alpha, इस प्रकार से हमें ये दिया गया है। तो देखिए इसके हमारा हो जाएगा रेसिप्रोकल करेंगे तो इस प्रकार से, और इस प्रकार से हमारा हो जाएगी ये, इसको आप ऑन में ले आएँगे तो ये आ गया ये, तो ये हमारा जीरो हो जाएगा और इसको इधर ले जाएँगे तो ये जीरो हो जाएगा। तो हमने इस प्रकार से लिख दिया P plus Q cos alpha equal to zero. अब देखिए अब यहाँ से क्या करेंगे, कोस अल्फा की वैल्यू हम निकालेंगे इससे यहाँ से। तो देखिए पी तो हमारे इस तरफ आके माइनस का हो जाएगा और क्या हम अंडर में ले लेंगे पी माइनस अपॉन क्यू, तो इसको हम लेट करेंगे इक्वेशन सेकंड। और यहाँ से जब हम अल्फा की वैल्यू निकालते हैं ना, तो अल्फा की वैल्यू हमारे पास आती है cos inverse P upon Q. तो हमने फर्स्ट जो वैल्यू निकालनी थी ना वो तो हमने फाइंड आउट करनी, अब हमें ये शो डेट करना है, मतलब कि ये वैल्यू हमें और निकालनी है।
मैग्नीट्यूड के। तो देखिए क्या करेंगे, putting the value of cos alpha, जो हमें कोस अल्फा की वैल्यू निकाली फ्रॉम इक्वेशन सेकंड से, इसको हम पुट कर देंगे in equation first. In equation first हमारी ये थी, इसमें हम पुट कर रहे हैं इसको। तो R square plus P square plus Q square plus two P Q into alpha की जगह हमने ये वैल्यू पुट कर दी कोस अल्फा की जगह, तो माइनस पी अपॉन क्यू। तो क्यू से क्यू कैंसिल, और टू पी को जब हम माइनस से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा हो जाएगा टू पी, मतलब कि माइनस टू पी स्क्वेयर। और देखिए माइनस टू पी स्क्वेयर और प्लस पी स्क्वेयर हमारा क्या हो जाता है, माइनस पी स्क्वेयर। तो हमारे पास से यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी R square equal to Q square minus P square. यही हमें फाइंड आउट करना था। तो अब सेवन्थ क्वेश्चन हम देखते हैं, two forces acting at a point. हमें दो फोर्स बताने हैं, मतलब कि दो फोर्स हमें यहाँ पर दिए गए हैं कि वो एक्ट कर रहे हैं एक पॉइंट पर। हमें ना तो फोर्स बताया गया है कि पी है कि क्यू है या क्या है, तो हम सिंपली लेट करके इसको करेंगे। तो आपको बताता हूँ किस प्रकार से हमें क्या करना है। देखिए प्रूव हमें क्या करना है, force must be equal in magnitude. जो हमारा फोर्स होगा ना वो हमारे मैग्नीट्यूड के इक्वल होगा, तो वो हमें फाइंड आउट करना है। तो देखिए किस प्रकार से हम करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि उस सॉल्यूशन में हम लिखेंगे let the two given force, हमने दो फोर्स गिवन कर लिए P and Q, acting at angle alpha, let their resultant make at angle theta, जो रिजल्टेंट उनका एंगल बना रहा है विद द फोर्स पी के रिस्पेक्ट में। तो देखिए ये हमारा फॉर्मूला होगा डायरेक्शन का, tan theta equal to Q sine alpha upon P plus Q cos alpha. तो ये हम इसको इक्वेशन फर्स्ट कर देंगे। तो देखिए अब क्वेश्चन को हम आगे आपको बताता हूँ क्या है इसमें। देखिए इसमें सेकेंडली क्या है, direction of the resultant is turned through a right angle. इसको हम राइट एंगल में कर रहे हैं। तो देखिए सेकेंडली क्या करेंगे, हम चेंज कर देंगे, let the direction of Q be reversed. जो हमारी डायरेक्शन होगी ना फोर्स की क्यू की, उसको हम रिवर्स कर देंगे। Q is change into minus Q and the direction of the resultant is turned through 90 degree. 90 degree पर हम इसको करेंगे तो क्या करेंगे, थीटा को भी हम चेंज कर देंगे। थीटा को किसमें चेंज करेंगे, 90 डिग्री प्लस थीटा। तो देखिए यहाँ पर सिंपल इसी फॉर्मूले में कर देते हैं हम इनको पुट। तो देखिए 90 इंटू मतलब कि tan into ninety degree plus theta equal to minus Q sine alpha upon में पी माइनस क्यू साइन मतलब कि कोस अल्फा। तो यहाँ से क्या हो रहा है कि ये हमारा हो जाएगा tan ninety degree plus tan theta. तो ये इसको जब हम सोल्व करते हैं तो ये हमारा आता है माइनस कोट थीटा, और इस तरफ माइनस है तो ये माइनस से माइनस कैंसिल, तो कोट थीटा की वैल्यू हो जाएगी cot theta equal to Q sine alpha upon में P minus Q cos alpha. तो इसको हम लेट करेंगे इक्वेशन सेकंड। अब देखिए क्या करते हैं हम, multiply equation first and equation second we have, हमें देखिए मल्टीप्लाई करते हैं इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड को, तो हमें क्या प्राप्त होता है। तो देखिए लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड करेंगे और राइट हैंड साइड को राइट हैंड साइड। तो देखिए tan theta multiply cot theta equal to Q sine alpha upon में P plus Q cos alpha multiply Q sine alpha upon में P minus Q cos alpha. तो ये तो हमारा हो जाता है वन। और देखिए जब इसको करते हैं ना तो Q square sine square alpha upon में देखिए ये हमारा एक फॉर्मूला बन रहा है। फॉर्मूला क्या है, ए प्लस बी और ए माइनस बी। ये आपको पता है कि A square minus B square होता है, तो इस प्रकार से मैंने ये लिख दिया है यहाँ पर। अब देखिए इसको सिंपल इस पर, इस तरफ ले जाएंगे तो ये हमारा हो जाएगा इस तरफ, इस आकर इस तरफ आकर ये इस प्रकार से हो जाएगा। अब देखिए क्या हो रहा है कि जो पी स्क्वायर है ना यहाँ पर, इसकी वैल्यू हम फाइंड आउट करते हैं। मतलब कि पी स्क्वायर तो हमने एज it is लिख लिया और इस कंप्लीट को हम इस तरफ ले जाते हैं और इस तरफ ले जाएंगे तो क्या स्क्वायर हमारा यहाँ पर कॉमन आ रहा है और अंदर बचता हमारा sine square alpha plus cos square alpha. ये आपको पता है कि वन हो जाता है तो P square equal to Q square आ जाता है हमारा और पी इक्वल टू क्या वो हमारा आंसर आ जाता है। तो हमने क्या फाइंड आउट कर दिया, जो हमारा फोर्स है ना पी और क्यू, वो हमें इक्वल फाइंड आउट करना है मैग्नीट्यूड के, तो वो हमने फाइंड आउट कर दिया। क्वेश्चन एट हम देखते हैं। तो देखिए वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी इसलिए मैं आपको डायरेक्ट आंसर ही बता देता हूँ क्वेश्चन एट का। तो देखिए let alpha be the angle between the force. देखिए पी और क्यू फोर्स के बीच में हमने एक अल्फा एंगल लेट किया है, तो वो हमारी इक्वेशन इस प्रकार से हो जाएगी। अब यहाँ से हमें क्या करना है, two P Q cos alpha की वैल्यू हमें यहाँ पर फाइंड आउट करनी है। तो देखिए सिंपली हम क्या करेंगे, जो ये हमारा P square plus Q square है ना, इसको इस तरफ ले जाएंगे तो हमारा हो जाएगा R square minus P square minus Q square. तो कोस अल्फा की वैल्यू जब हम निकालेंगे यहाँ से तो वो हमारे हो जाएगी R square minus R square minus P square minus Q square upon में टू पी क्यू। इसको हम लेट करेंगे इक्वेशन फर्स्ट। तो देखिए अब, अब सेकेंडली हम क्या करते हैं, let R one be the new resultant. R one हमें एक नया, नया रिजल्टेंट लिया है। When the force Q is reverse, जब फोर्स क्या हुआ ना रिवर्स हो जाएगा ना, तब हम ले रहे हैं आर वन एक नया resultant in the direction and change into R square minus P square into upon में क्यू। तो क्यू को हमारा ये है ना कि ये हमारा कंप्लीट क्या हुआ है, जब इसको चेंज करते हैं हम रिवर्स करके तो ये हमारे इसके आगे आ जाएगा माइनस। अब देखिए आर वन स्क्वायर में इसी प्रकार से ये फॉर्मूला हमारा, जहाँ पर ये क्या हुआ ना, यहाँ पर हम ये वैल्यू पुट कर देंगे माइनस वाली। तो ये वैल्यू जब हम माइनस वाली पुट करेंगे और जो वैल्यू यहाँ पर कोस अल्फा की है वो भी हम पुट कर देंगे इक्वेशन फर्स्ट से। बाकी आप देख ही सकते हैं किस प्रकार से ये किया गया है। और लास्ट में हमारे क्या आएगा फाइनल आंसर आपको बता देता हूँ। जब आप इसको सोल्व करेंगे ना यहाँ तक तो ये हमारे इस प्रकार से हो जाएगा P square plus R square minus P square इसका होल स्क्वायर अपॉन में क्या स्क्वायर माइनस, ये दोनों सेम वैल्यू है, ये माइनस में है ये प्लस में है। और जो आप ये पी स्क्वायर देख रहे हैं ना, ये माइनस में पी स्क्वायर यहाँ पर भी है, तो ये और ये कैंसिल हो जाएंगे, ये और ये कैंसिल हो जाएंगे, यहाँ पर बचता है आर स्क्वायर। तो सिंपली हमारे क्या हो जाएगा, जो हम रिजल्टेंट न्यू रिजल्टेंट ले रहे थे आर वन स्क्वायर, वो हमारे आ जाएगा इक्वल टू आर स्क्वायर के इक्वल टू। तो हमारे क्या हो जाएगा, दी रिजल्टेंट रिमेन सेम, तो रिजल्टेंट हमारा सेम हो जाएगा, क्योंकि देखिए आर स्क्वायर था यहाँ पर आर वन स्क्वायर था, तो स्क्वायर स्क्वायर कैंसिल, तो R one equal to R क्या जाएगा। तो इतना ही था इस वीडियो में, हमने कर लिए इस एक्सरसाइज के एट सवाल। नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे क्वेश्चन नाइन टू मतलब कि जो हमारे सिक्सटीन तक क्वेश्चन है वो हम नेक्स्ट वीडियो में सोल्व करेंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही मोर वीडियोज़ के लिए। तो आपको वीडियो के देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।